हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल COMPETITIVE FUNDA पर। दोस्तों, Uttar Pradesh jail warder fireman और घुड़सवार भर्ती 2016 की जो रनिंग होने वाली है उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थी जो है कुछ छोटी-छोटी जो गलतियां हैं वो कर देते हैं और जिसकी वजह से रनिंग में पास नहीं हो पाते हैं। तो उन्हीं सब गलतियों के बारे में और आपको ये सारी गलतियां नहीं करनी है उसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताने वाला हूँ। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ अगर मेरी इन बातों को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका जो रनिंग है वो हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा और इसमें कोई भी आपको परेशानी नहीं होगी। एक छोटी सी ट्रिक भी मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको जो है आप एक से दो मिनट अपना जो है बचा सकते हैं रनिंग में। तो वो ट्रिक क्या है वो पहले जान लेते हैं, फिर उसके बाद क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको रनिंग के दौरान ध्यान रखनी है और रनिंग की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसको आपको क्या-क्या चीज़ें अपने साथ, अ, जो है ध्यान रखनी है, तो वो सारी चीज़ें जानेंगे। सबसे पहले मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। तो देखिए, इस तरह से ग्राउंड रहेगा आपका। होगा क्या, आपको 4.8 जो है मेल कैंडिडेट के लिए, अ, रनिंग करना है 25 मिनट के अंदर और फीमेल के लिए 14 मिनट में 2.4 किलोमीटर। तो इस तरह से जो है आपको, अ, ये इस तरह का ग्राउंड होगा और ये 400 मीटर का ग्राउंड बोला जाता है। थोड़ा कहीं-कहीं पर ये ग्राउंड ज़्यादा बड़ा भी हो जाता है हल्का सा, या कहीं पर कम भी, तो ठीक है। तो ये 400 मीटर का ग्राउंड रहता है, इसके आपको 12 चक्कर लगाने होते हैं। 12 चक्कर आपको लगाने को मिलेंगे। वहाँ आप जैसे ही जाएंगे आपको एक लाइन में इस तरह से खड़ा कर दिया जाएगा और एक लाइन में बहुत सारे होंगे, यहाँ से लेके पूरे में यहाँ पर कैंडिडेट खड़े होंगे और आपको एक चेस्ट नंबर आवंटित कर दिया जाएगा जो कि आप, अ, चेस्ट पे लगाएंगे। तो उसके बाद आपको क्या होगा, रनिंग के लिए यहाँ पर, अ, सबको खड़ा किया जाएगा और विसिल, अ, बजाई जाएगी। तो इसमें आपको करना क्या है, यहाँ पर आप पहली ट्रिक ये होगी कि जब भी आपको यहाँ लाइन में खड़ा करा जाए कोशिश किया जाए कि आप यहाँ कहीं आगे खड़े रहें, ठीक है। आगे रहेंगे तो आप थोड़ा सा फ़र्क रहेगा। अगर मान लीजिए आप पीछे लाइन में हैं तब भी आपको यहीं पर ही क्रॉस करना है, तो पीछे से दौड़ेंगे तो आपको ज़्यादा दौड़ना पड़ेगा, ठीक है। एक ट्रिक ये हो जाती है। उसके बाद जैसे ही यहाँ पर खड़े होंगे, साथ ही साथ आपको करना क्या है, एक अपने साथ, अ, जो है, अ, जो, अ, घड़ी होती है, अ, स्टॉप वॉच वाली, वो लेके जानी है, ठीक है। ज़्यादा डिजिटल नहीं हो, एनालॉग वाली हो, वो आप सॉरी जो डिजिटल वाली नंबर वाली होती हैं वो सिंपल वाली लेके जानी है। 50-100 रुपये की जो मार्केट में मिल जाती है वो वाली घड़ी एक पहन के ज़रूर जाना है। उससे क्या होगा, आपका बहुत सारा टाइम जो है, अ, बीच में ख़राब नहीं होगा, क्योंकि रनिंग के दौरान 12 चक्कर लगाते लगाते कभी-कभी, अ, कोई अपना स-, चक्कर भूल जाता है या समय का ध्यान नहीं रह पाता, तो ये सारी गलतियां भी होती हैं, तो उनका आपको ध्यान रखना है। दूसरा मैंने आपको ये सब बताया, उसके बाद आपको करना क्या है, जब यहाँ से आप दौड़ेंगे तो आपको हमेशा अंदर वाली लाइन में रहना है, ठीक है। क्या होता है, अगर आप ये अंदर वाली लाइन से यहाँ से पूरा 400 मीटर चक्कर करेंगे तो ये हमेशा 400 से थोड़ा कम रहता है, इसका आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप यहाँ दौड़ते हैं तो आप मान सकते हैं, देखिए कितना आपको ज़्यादा दौड़ना पड़ेगा। हालांकि, अ, जो इंटरनेशनल या नेशनल लेवल के जो रनिंग ट्रैक होते हैं उनमें क्या होता है, अगर कोई कैंडिडेट अंदर दौड़ रहा है तो उसको ये देखिए इस तरह से बनाया जाता है कि वो यहाँ से दौड़ना शुरू कर रहा है तो इनकी लाइन टेढ़ी करके बनाई जाती है। लेकिन यहाँ पर आप जब जाएंगे तो यहाँ पर सीधा सीधा एक लाइन होगी, वहाँ से आप दौड़ेंगे और वहीं पर फिनिश करेंगे। वो सबके लिए, अगर यहाँ वाला कैंडिडेट है तो वो पूरा राउंड करके आएगा और पूरा राउंड करके वो यहीं पर ख़त्म करेगा। तो आप समझ सकते हैं कितना लंबा उसको दौड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप कम से कम, मैं बता रहा हूँ आपको, एक से दो मिनट का बड़े आराम से फ़र्क पड़ेगा। आप अंदर वाली लाइन में दौड़ते रहिए, बस जैसे ही कोई कैंडिडेट आपको दिखे तो उसको ओवरटेक करिए, फिर दौड़ते रहिए, ठीक है। ये आपको करना है। तो यहाँ से आप दो मिनट समथिंग अपना बचा सकते हैं। अब क्या करना है आपको, यहाँ से घड़ी लेके जानी है। घड़ी का फ़ायदा क्या होने वाला है, आपको ये टाइम अपने में टाइमर लगाना है और देखते चलना है हर चक्कर पे कि आपका जो चक्कर है वो दो मिनट से कम में आना चाहिए। कोशिश रहे आपकी दो मिनट से कम में आए, ठीक है। अगर स्टार्टिंग के एक दो चक्कर अगर हो सकता है कम आए, क्योंकि एकदम बहुत तेज़ी से नहीं दौड़ना शुरू के चक्कर को। पहला चक्कर कहीं आप सोचो बहुत तेज़ी से मैं डेढ़ मिनट में या एक मिनट में निकाल, सवा मिनट में निकाल लूँ, तो इस चक्कर में बिल्कुल मत रहना। पहला चक्कर अगर तेज़ दौड़ गए तो दूसरा और तीसरे में ही आप बिल्कुल हार जाएंगे और आप रुक जाएंगे। आपको बहुत ही स्मूथली दौड़ना है और बड़े आराम से अगर दौड़ेंगे तो दो से कम में आपका पहला चक्कर आ जाएगा और ऐसे ही चलते चलते दो तीन चक्कर आपके बड़े आराम से दो से तीन कम में आ जाएंगे। फिर तब तक क्या होता है, दो तीन चक्कर तक हमारा मनोबल टूटने लगता है। उस समय ऐसा लगता है कि अब बस रुक जाओ। तो दो से जब तीन चक्कर हमारे होते हैं तो क्या करना है आपको, देखो बारह चक्कर लगाने हैं तो आपको चार पार्ट करने हैं। चार क्या, चार चार के आपको चार सेट लगाने हैं, यानी चार तीन सेट बनाने हैं। चार चक्कर तक तो आपको लगेगा कि बस रुक जाओ, ठीक है। चार चक्कर अगर आपने अपना टारगेट अपना बना के दौड़ना है, चार चक्कर आपको आठ मिनट के अंदर आ जाने चाहिए, आ जाएंगे। हो सकता है बीच के चक्कर में आपकी स्पीड कम हो जाए, किसी की सही हो जाती है, तो उसमें हो सकता है आपको थोड़ा सा आठ से साढ़े आठ मिनट लग जाएँ। लेकिन लास्ट के चक्कर में आप दो चक्कर बड़े आराम से दौड़िएगा, उसमें अगर दो मिनट से अंदर आ जाएंगे तो लास्ट के दो चक्कर आपके बचेंगे, उनको आप तेज़ी से कवर कर पाएंगे। अब टारगेट क्या रहेगा आपका कि लास्ट के दो चक्कर के लिए आपके पास कितना समय बचना चाहिए। तो आपको कोशिश ये करना है कि 20 मिनट के अंदर आपको 10 चक्कर कंप्लीट कर लेने हैं। यानी अपना टारगेट ये बनाना है कि अगर आपने 10 चक्कर जो है 20 मिनट में कंप्लीट कर ली तो बहुत ईजीली आप, आप बाकी के जो दो चक्कर बचे हुए हैं 5 मिनट में कंप्लीट कर लेंगे। अगर बहुत ही आराम से। क्या होता है आखिरी चक्कर में जाके कभी-कभी किसी के साथ ट्रेजिडी हो जाती है, कोई घटना हो जाती है, वो गिर जाता है या पैर लग जाता है, इस तरह से कोई भी, तो उसके पास अच्छा खासा लास्ट में समय बचना चाहिए जिससे कि वो उसको क्लियर कर पाए, ठीक है। तो कोशिश करना है 20 मिनट के अंदर आपके जो है 10 चक्कर कंप्लीट हो जाने चाहिए, ठीक है। तो 10 चक्कर आपके कंप्लीट हो जाने चाहिए। अब होता क्या है, बहुत सारे लोग ये भूल जाते हैं कि मेरा दसवां चक्कर चला है नौवां, तभी तो मैंने आपसे बोला है आपको घड़ी लेके जानी है। हर एक टाइम पे चेक करते रहेंगे, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपका दो मिनट से कम में चक्कर आ रहा है। तो जाहिर सी बात है जब अगर समय हो रहा होगा सोलह मिनट तो आप उस समय समझ चुके होंगे कि आपका आठवां चक्कर हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आपको एक आइडिया लग जाएगा, आपको चक्कर काउंट नहीं करें, क्योंकि होता क्या है चक्कर गिनते गिनते कभी कभी दौड़ते दौड़ते चक्करों में मिस अंडरस्टैंडिंग मतलब भूल जाते हैं, कभी-कभी कन्फ्यूज़न हो जाता है, तो ये सारी चीज़ें ना हो, इसलिए घड़ी बहुत ज़रूरी है, लेके जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर चक्करों के चक्कर में पड़ गए तो फिर समझ लो फिर चक्कर ही आ जाएगा, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। दूसरा, ये सबसे बड़ी ट्रिक ये मैंने अंदर दौड़ने वाली बताई, ये आपको बहुत ज़्यादा फॉलो करना है। होगा क्या, यहाँ पर आ, वो सिपाही खड़े रहेंगे, ठीक है, आपके लिए जो भी होंगे तो वो आपको रोकेंगे। कभी-कभी क्या होता है अंदर से भी लोग कट मार लेते हैं, तो इससे भी बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाता है लोगों को। वो आपको देखना है, कट नहीं मारना है, क्योंकि वहाँ पर वो तो सिचुएशन देखना है, लेकिन हाँ आपको कोशिश ये करना है अंदर वाली लाइन में रहना है, ठीक है। अंदर वाली लाइन में रहेंगे तो हम हंड्रेड परसेंट जो है अगर टाइम तक दौड़े तो आप बड़े आराम से पूरा कर लेंगे। अब मैं आपको कुछ ट्रिप बता टिप बताता हूँ कि जैसे कि यार टिप्स में क्या है, आपको रनिंग अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको करना क्या है। अब देखिए तैयारी के लिए आपको क्या करना है, डेली जो भी खाना आप खा रहे हैं बहुत ही संतुलित खाना है, बहुत ज़्यादा नहीं खाना, ठीक है, बहुत कम नहीं खाना, बहुत ही पौष्टिक आहार खाना है, मतलब बहुत लिमिटेड थोड़ा खाना खाना है, एनर्जेटिक खाना है। एनर्जी में जैसे सेब वगैरह ले सकते हो, फ्रूट्स जितने भी हैं, जूस डेली पीना है आपको, ड्राई फ्रूट्स खाए हो, ठीक है, सुबह ओट्स वगैरह इस तरह की, बहुत हैवी नहीं लेना, थोड़ा थोड़ा खाना है, भरपूर आपको आराम करना है। जब भी रात को जब सोएंगे तो आपको अपने पैरों पर जो है सरसों के तेल की मालिश करनी है, उसके साथ आयोडेक्स भी लगा सकते हैं, और जो गर्म पट्टी वगैरह होती है उसके ऊपर हल्के से लगा के लोअर पहन के सो सकते हैं, ठीक है। बहुत ठंडे कूलर एसी इसमें नहीं सोना, उससे क्या होगा आपके पैर या बॉडी जो होती है गर्म होती है, जो मसल्स हैं वो आपकी, और ठंड में वो आपको प्रॉब्लम कर सकती हैं। उसके बाद आपको क्या करना, कोशिश करना है कि रात में जो पैर हैं उनको ढककर सोना है और लोअर पैंट को पहनकर सोना है, भरपूर पूरी नींद लेनी है आपको। प्रतिदिन सुबह शाम आपको ग्राउंड ज़रूर जाना है और कोशिश करनी है कि मॉर्निंग में मॉर्निंग में आप जो है ज़्यादा सुबह भी नहीं जाना, क्योंकि आपकी रनिंग जो होनी है वो सात से आठ, कम से कम दस बजे तक होगी, तो धूप में होगी तो थोड़ा आप सात आठ बजे के टाइम दौड़ने दौड़ें और सात आठ बजे में जो है आप सुबह में पूरी कंप्लीट रनिंग करें। जैसे कि आपको पच्चीस मिनट में आपको निकालनी है फोर पॉइंट एट, तो आपको क्या करना है, डेली आधे घंटे कोशिश करना है दौड़ना है, ठीक है, पच्चीस मिनट तो दौड़ना ही दौड़ना है। अगर आप पच्चीस मिनट दौड़ गए तो ये समझ लीजिए आपकी रनिंग हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगी। अगर आप बीच में रुके कहीं पर तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो वहाँ पर रनिंग करना मुश्किल हो जाएगा। दूसरा आपको क्या है, यहाँ पर डेली जब भी रनिंग होगी ग्राउंड पे जाएं तो वार्म अप करें, स्ट्रेचिंग करें, उससे क्या होता है स्टेमिना बढ़ता है। थोड़ा सा आप स्ट्रेचिंग वगैरह करें, पैरों की मालिश करें, उससे आपके पैर मजबूत होंगे। और अच्छे से खाना, जूस वगैरह लेते रहें, अनार का जूस लें, ठीक है, उससे सांस वगैरह नहीं फूलती, थोड़ा हीमोग्लोबिन सही रहता है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने आप को सुरक्षित रखना है, कोई भी वाहन चलाने से बचना है। आपको ज़्यादा फालतू में इधर उधर जाने की अभी ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपकी रनिंग है, बाई चांस कुछ भी ऐसी घटना हो जाती है तो आपको रनिंग में प्रॉब्लम हो जाएगी। क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट मैंने देखे हैं जिनके साथ ऐसा होता है, वो लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा रनिंग करने लगते हैं या उल्टा सीधा घूमते हैं, कहीं एक्सीडेंट हो जाता है तो वो रनिंग के दो दिन पहले ही उनको प्रॉब्लम हो जाती है, या बीमार हो जाते हैं या किसी पार्टी में चले गए, तो उससे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। आपको इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपको एक बार में ज़्यादा रनिंग की कोशिश नहीं करनी। अगर आपकी कैपेसिटी अभी नहीं है तो आप धीरे धीरे बढ़ाइए, बीस मिनट दौड़िए, फिर पच्चीस मिनट दौड़िए, पंद्रह मिनट दौड़िए, इस तरह से बढ़ाना है। आठ चक्कर लगा रहे हैं तो अगले दिन दस लगाइए, फिर अगले दिन बारह लगाइए। एकदम नहीं कि पहले ही दिन गए हो एकदम बारह बार लगा दिए, उससे क्या होगा, आप बीमार हो जाएंगे और अगले दिन जा ही नहीं पाएंगे, ठीक है। लेकिन कंटिन्यूटी रखना ज़रूरी है, डेली जाना है। शाम को आपको रनिंग आप चाहो तो कर सकते हो, वैसे मैं तो यही कहूँगा कि एक टाइम फुल रेस कीजिए और जो शाम को है आप चाहो तो एक दो चक्कर लगा सकते हैं, थोड़ा वार्म अप कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, कोई स्पोर्ट्स खेल सकते हैं। मतलब पूरा ये कुछ दिन जो आपके बचे हुए हैं वो आपको पूरी तरह से स्पोर्ट्स को देने हैं। पूरे दिन अपनी बॉडी को एक्टिव रखना है और फालतू की चीज़ों में नहीं लगना है, ना इधर उधर घूमना है, ना किसी पार्टी शादी में कहीं पर भी अभी जाना है, ठीक है। धीरे धीरे अपनी दूरी को बढ़ाना है। इस तरह से आप जो है रनिंग को कंप्लीट कर पाएंगे। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, रनिंग के दौरान आपको जो होता है वो होता है आपका कॉन्फिडेंस, आपका मोटिवेशन। तो मोटिवेशन ये है कि आपको सबसे पहले ये सोच के जाना है कि आपको ये जॉब चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आपको ये जॉब चाहिए तो क्यों चाहिए। अगर अपने दिमाग में ये चीज़ लेके जाएंगे कि आपको ये जॉब क्यों चाहिए। दूसरी बात, अपने माता पिता के जब भी घर से जाएं तो आप पैर छू के उनके ज़रूर जाएं और उसके बाद आप वहाँ से जाएं और एक फ़ोटो अपने साथ रखें, वो भी हंसता हुआ। फिर उस फ़ोटो को ज़रूर याद करें कि अगर आज रनिंग आपकी नहीं लगती है तो इनके इस चेहरे, जो खुश वाले, खुशी वाले चेहरे हैं, उनका क्या होगा। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इस तरह से एक जुनून अंदर रखेंगे तो मैं मान सकता हूँ कि इसमें कोई डाउट नहीं है कि आपकी रनिंग नहीं निकलेगी। होता क्या है, जिसको जुनून नहीं होता उसकी अक्सर क्या है, चार या पाँच चक्कर में वो हिम्मत हार जाता है। देखिए शरीर से हिम्मत हो सकता है आपकी कैपेसिटी नहीं हो पा रही है तब तो आपको मैं नहीं कह सकता, लेकिन एक अगर आप दौड़ पा रहे हैं और आप, मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप डेली प्रैक्टिस किए हैं और अगर आपने थोड़ा सा स्टेमिना बिल्डअप कर लिया है और डेली अगर 25 मिनट दौड़े हैं तो आप 100% जो है रनिंग निकाल लेंगे। लोग क्या करते हैं, एक भी दिन नहीं दौड़े, जाके वहाँ दौड़ लेते हैं। तो हर किसी की बॉडी एक जैसी नहीं होती, कुछ लोग दौड़ लेते हैं, आप उनकी क्या बराबरी करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। सबकी बॉडी अलग है, हो सकता है आप भी ऐसा हो, कुछ लोग कर पाएँ और कुछ लोग नहीं कर पाएँ। तो जिसके साथ प्रॉब्लम है उनको इन बातों का ध्यान रखना है और वही अंदर वाली लाइन में दौड़ना है, आगे रहना है, स्टॉप वॉच ज़रूर लेके जाना है, ठीक है। समय अपना टारगेट बनाना है, दो से कम समय में आपको रनिंग करनी है और 20 मिनट तक आपके जो है 10 चक्कर कंप्लीट हो जाने चाहिए, क्योंकि लास्ट के दो चक्कर के लिए 5 मिनट बचाना ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है कोई कैजुअल्टी हो जाए तो उसकी वजह से आपका एक मिनट या आधा मिनट ज़्यादा लग जाए, ठीक है। और वैसे तो मोस्टली क्या होता है, लास्ट का जो चक्कर होते हैं वो जल्दी आपके आ ही जाएंगे और लास्ट चक्कर आप जुनून होता है एक पार करने का, लेकिन हिम्मत नहीं हारना। कुछ लोग दसवें चक्कर में, ग्यारहवें चक्कर में जाके रुक जाते हैं, अच्छा खासा टाइम रहता है उनके पास, तो वहाँ पर हिम्मत करके माँ बाप के बारे में सोचते हुए आगे बढ़ जाना है और सोचना है ज़िंदगी की आखिरी जंग है और बस इसको पार करना है, ठीक है। बस यही सोच लेना कि यही एक आखिरी जंग है, इसके बाद हम मतलब ज़िंदगी में बहुत कुछ है, यही है सब कुछ, हमारी आखिरी लड़ाई है।
देखिए, अगर इसमें रनिंग, अब आप कह रहे होंगे कि आपके नंबर कम है तो क्या होगा, मैं इतनी मेहनत क्यों करूँ रनिंग में, तो मेरा तो फाइनल मेरिट में नहीं होगा। तो देखिए, अगर आपने ये रनिंग निकाल ली तो एक आपके पास क्या होगा, कॉन्फिडेंस होगा, और भी आगे यूपीएसआई की भर्ती आई हुई है उसमें भी रनिंग होगी, तो उसमें आपको इसका बहुत फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग यूपीएसआई की रनिंग पास नहीं कर पाते, ठीक है। तो वहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम है, तो इसलिए आप जो है अच्छे से इस रनिंग को अगर एक बार निकाल लेंगे, भले ही आपका मेरिट में नहीं होता, लेकिन आप कॉन्फिडेंटली ये कह पाएंगे कि आपने रनिंग क्वालिफाई की है। और यूपीएसआई में अगर आप रिटर्न निकाल लिए तो आपको रनिंग के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं होगी और रनिंग बड़े आसानी से निकाल लेंगे। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इन चीज़ों को बहुत ही अच्छे से समझा होगा और आप इन चीज़ों को फॉलो भी करेंगे। अगर इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ आपका जो है हंड्रेड परसेंट रनिंग क्लियर हो जाएगी। बाकी जो मैंने आपको बातें बताई हैं उन चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखिए। जब रनिंग करें तो उसमें बस एक दिल में जुनून रखें कि बस इसको निकालना है, बाकी कुछ आगे पीछे नहीं सोचना है, क्योंकि आज ये निकलेगी, ये हमारी ज़िंदगी आखिरी रेस मान के उसको दौड़ना है, ठीक है। और बाकी सब कुछ सही से होगा। बाकी जो भी आप अच्छे से रनिंग कीजिए और आपके लिए अ, मेरी तरफ से बहुत बहुत बेस्ट विशेस, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तब तक के लिए दोस्तों thank you.